पावर कौन है यहां बॉस कौन है यह वो सवाल है जो अमेरिका की एक हरकत के बाद फिर खड़ा हो गया है सवाल ये भी कि कोरोना के खौफ में क्या अमेरिका चांग को अपना अगला बेस मान रहा है तक कि सुपर पावर के ओहदे को बचाया जा सके और इन सब के बीच क्या होगी भारत की भूमी का दरसल दोस्तों जब दुनिया क्रोना के खत्रे से खुद को बचाने के लिए घरों में क्याद है और लाशों के धेर के धेर दफनाए जा रहे हैं तो इस बीच ट्रम्प ने एक ऐसा अलान कर दिया है कि दुनिया एक बार फिर जन के मुहाने बढ़ा गई है इस बात का अलान ट्रम्प ने बाकाइदा एक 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 एक्जिकेटिव ओर्डर को साइन कर के किया और ये वही कॉपी है जिसे वाइट हास की तरफ से रिलीज किया गया है इस ओर्डर का मतलब ये है कि अब अमेरिका की तमाम सरकारी कंपनियो समेट नासा को भी ये अधिकार मिल गया है कि वो पूरे ब्रह्मांड में कहीं पर भी जाकर खुदाई कर सकते हैं जिसे तकनीकी की भाषा में कमर्शियल माइनिंग भी कहा जा रहा है और ये सारी डीटेल भी वाइट हाउस के इसी ओर्डर में दी गई है तुनने में कालपनिक लगता है लेकिन ये भी साफ समझ है कि यहां मौजूदा परस्तीतियों में फिलाल प्रमांड का मतलब चांद है अलाकि मंगल करह या दूसरे घर भविश के परस्तीतियों के अधार पर तैह होंगे पिलाल इस मिशन का नाम मिशन अर्थिमिस दिया जा रहा है और इस मिशन के तहट साल दोहजार चौबिस तक अमेरिका धर्ती से दूर चांद पर कुछ इस तरह प्लांट सेटप कर लेगा जहां पर बाकाइदा चांद के गुर्त्वा कर्शन को ध्यान में रखते हुए माइनिंग की तमाम जरूरतें पूरी की जाएंगी और ये सेटप कुछ इस तरह दिखाई देगा लेकिन सवाल कि अमेरिका ऐसा कर क्यों रहा है कि धर्ती के सारे संसादन उसने इस्तमाल कर लिए तो दोस्तों आपको बता दे कि दरसल यूएस ये मानता है कि अंतरिक्ष मानव जाती के लिए लीगली और फिजिकली हर मोर्चे पर एक ऐसा शेतर है जो बाकी चीजों से बिलकुल अलग है और वो उसे ग्लोबल कॉमन्स की तरह नहीं देखता लेकिन सवाल कि आखिर ये ग्लोबल कॉमन्स चीज क्या है तो बता दे कि ग्लोबल कॉमन्स का मतलब इस पृत्वी के वो तमाम ऐसी जग हैं जिस पर किसी एक देश का स्वामित तो नहीं हो सकता जैसे अताहब महसागर अंटार्टिक का एक बड़ा हिस्सा या फिर साइबर स्पेस या फिर आसमान का एक्टमास्फियर जो सूरज की तरफ से आने वाली खतरनाक अल्ट्रा वॉलेट केर्णों से इस पृत्वी को बचाता है और इस पर किसी भी देश का स्वामित नहीं माना जाता लेकित अंत्रिक्ष के मामले में अमेरिका ऐसा नहीं मान रहा यहां यूएस ने इस रेलीज ओडर की जरीए यह साफ काहा है कि जो पहले पहुँचा वो उसका और वही यहां पर माइनिंग यानि की खुदाई करेगा हलाकि दोस्तों अंत्रिक्ष को लेकर भी कई ट्रीटी साइन की जाती हैं ट्रीटी मतलब की एक तरह का एक common minimum program जिस पर लगबग हर देश की सहमती हो कि हम ऐसा करेंगे और ऐसा बिलकुल नहीं लेकिन यूएस ने साफ कर दिया है कि वो इस मामले में किसी भी ट्रीटी को नहीं मानेगा लेकिन रश्या को अब इस बात से बड़ी दिक्कत है और वो लगतार अमेरिका पर आरोप लगा रहा है कि अमेरिका की हरकत किसी कॉलनिजम की तरह है दोस्तो कॉलनिजम का मतलब ठीक वैसा ही जैसा एक जमाने में अंग्रीज़ों ने भारस समेत कई देशों पर अपना राज स्थापित करकर किया था और अब रूस का मानना है कि अब अमेरिका अंतरिक्ष के मामले में भी ऐसा ही करने की कोशिश कर रहा है साथी रूस ने ये भी साफ कर दिया कि वो ऐसा होने नहीं देगा इसका सीज़ा मतलब आने माले दिनों में अंतरिक्ष को लेकर अमेरिका और रूस समेत कई बड़े देशों में भयंगर ठकराव देखने मिल सकता है जिसमें चीन भी कूट पड़े तो हैरानी नहीं होनी चाहिए हलाकि कईयों का कहना है कि हो सकता है भविश में चीन और रूस मिलकर अमेरिका की इस चाल को नाकाम करने की और अमेरिका को रोकने की कोशिश करें लेकिन जवाल के आखिर अंत्रिक्ष को लेकर जंग क्यों तो दोस्तों को बता दें कि दरसल चांद पर मौझूद हीलियं थ्री नाम के एक तट पर सब की नजर है जिसे एनर्जी का एक बड़ा शोत माना जा रहा है और बताया जाता है कि ये तर्थ चांद के गर्व में छुपा हुआ है जिसे माइनिंग यानि की खुदाई के जरिये ही हासिल किया जा सकता है ऐसे में अमेरिका की कोशिश है कि अगर वो इसे पहले हासिल कर लेता है और उसे धर्ती पर लाने में काम्याब हो जाते हैं और फिर इसके बाद कोई ऐसी तकनीक विक्सित कर लेते हैं जिससे वो इसका इस्तमाल कर सके तो अमेरिका को भविश में पेट्रोल, डीजल, यूरेनियम या इनलजी के दूसरे किसी संसादन की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी इसी से गाड़ियां, फैक्टरी और देश की वो तमाम जरूरतें चुटकी में पूरी हो जाएंगी इतना इनेस के बाद वो अपने तमाम कभी टीटर्स जया थे कि चाइना और अश्या से भी कई कदम आगे निकल जाएगा और उसका सूपर पावर का ताज भी बरकरार रहेगा जो फिलाल कुरोना की वज़ा से खतरें में पड़ चुका है ऐसे में जानकारों का एक हिस्सा कालपिक तोर पर ही सही ये भी मान बैठा है कि अमेरिकी अब मानवता के लिए चांद की ओर देख रहे हैं जो कि भविश में एक ऐसी छलांग हो सकती है जो किसी युग परिवर्तन जैसा होगा ऐसे में नजर भारत पर भी होगी कि वो किस ओर जाने का फैसला करता है कि चिंदा को खत्म किया जा सके जो अमेरिका की तरफ से लगभग तया ही दिख रहा है या फिर भारत को रश्रिया और चाइना के साथ मिलकर अमेरिका का विद्रोग करना चाहिए अपने इस वीडियो को यहाँ तक देखा उसके लिए आपका धन्यवाद नमस्कार